नमस्कार दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं गीजा की पिरामिड, जो कि मिस्र के काहिरा में स्थित है। दोस्तों, आपको बता दें कि गीजा की पिरामिड सेवन वंडर्स में से एक है, यानी कि दुनिया के सात आश्चर्यों में से एक है गीजा की पिरामिड। तो इसके बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, ये एक दर्शनीय पिरामिड है। इस पिरामिड को खुफू का पिरामिड और महान Piramid Of Giza के नाम से जाना जाता है। यह पिरामिड ऐतिहासिक दृष्टि से बहुत ही आश्चर्यजनक पिरामिड है। गीजा पिरामिड परिसर दुनिया के सात अजूबों में से एक है, जो कि आज भी उसी स्थिति में है जिस स्थिति में पहले था, यानी कि जैसे बनाया गया था उसी स्थिति में ये आज भी आपको मिलेगा। मिस्र के महान राजा खुफू की मृत्यु के बाद उनके शव को इसी पिरामिड में दफनाया गया था और उनके बाद प्रत्येक राजाओं के शवों को तथा उनके आभूषण और उनकी सामग्रियों को उनके शव के साथ इसी पिरामिड में दफनाया गया था। अब बात करने वाले हैं मिस्र के पिरामिड की संरचना के बारे में। तो दोस्तों, आपको बता दें कि मिस्र के पिरामिड को बनाने के लिए मोर्टार पत्थरों का उपयोग किया गया था। किस पत्थरों का? मोर्टार पत्थरों का उपयोग किया गया था, जो कि आम पत्थरों से बहुत ज़्यादा मजबूत होते हैं। इस महान पिरामिड को बनाने में 23 लाख पत्थरों के टुकड़ों का उपयोग किया गया था। और दोस्तों, पिरामिड की संरचना नीचे से चौकोर और ऊपर से त्रिकोण होती है। इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगर पिरामिड बोला जाए तो ये जान लीजिए उसकी जो संरचना होती है ना, वो नीचे से चौकोर और ऊपर से त्रिकोण होती है। यह पिरामिड काहिरा के उपनगर गीजा में 14 एकड़ की भूमि में बनाया गया है और पिरामिड को आसमान से देखने पर इसकी आठ साइड्स दिखती हैं। और इस पिरामिड के छोर तक पहुंचने के लिए 203 सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं। अब जान लेते हैं मिस्र के पिरामिड के इतिहास के बारे में। तो दोस्तों, मिस्र के गीजा पिरामिड का इतिहास मिस्र के चौथे राजवंश के शासनकाल में ले जाता है, जब 2600 से 2500 के दौरान दुनिया के इस खूबसूरत अजूबों का निर्माण किया गया था। यह अजूबा आज भी अपनी खूबसूरती से दुनिया भर के पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं गीजा पिरामिड खुलने और बंद होने का क्या समय है।
तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गीजा पिरामिड अक्टूबर से मार्च के दौरान पर्यटकों के लिए सुबह आठ बजे से शाम पाँच बजे तक खुला रहता है। अक्टूबर से मार्च के दौरान सुबह आठ बजे से शाम पाँच बजे तक खुला रहता है एंड अप्रैल से सितंबर के दौरान सुबह सात बजे से शाम सात बजे तक पर्यटकों के लिए खुला रहता है। अप्रैल से सितंबर के दौरान सुबह सात बजे से शाम सात बजे तक पर्यटकों के लिए खुला रहता है। गीजा की पिरामिड को अंदर से देखने के लिए प्रवेश शुल्क क्या है, इस टॉपिक पे बात करें तो आपको बता दें आपकी जानकारी के लिए कि मिस्र के गीजा पिरामिड में प्रवेश करने पर आपको अलग अलग एंट्री फ़ीस देनी होती है। यदि वयस्क है तो 80 मिस्र पाउंड देने होते हैं, जबकि एक छात्र जिसके पास आईडी प्रूफ है उसे 40 मिस्र पाउंड देने होते हैं। इसके अलावा यदि आप वीडियो बनाना चाहते हैं तो आपको 300 मिस्र पाउंड देने होंगे, जबकि फोटोग्राफी के लिए 50 मिस्र पाउंड देने होते हैं। दोस्तों, आप सबके मन में ये चल रहा होगा कि आखिर गीजा पिरामिड के अंदर क्या होता होगा। तो आपको बता दें कि आश्चर्य की बात यह है कि पिरामिड के अंदर बहुत कम खुली जगह है, इसमें से अधिकांश केवल ठोस पत्थर हैं। प्रवेश द्वार से दो सीढ़ियाँ हैं, एक नीचे जा रही है और दूसरी नीचे उतरती हुई आपको भूमिगत स्थित एक कक्ष में ले जाती है, जहाँ फिरौन है, लेकिन इस पिरामिड में नहीं है, क्योंकि खुफू उच्च रहना चाहता है। भूमिगत कमरा आंशिक रूप से अधूरा है। खुफू के ताबूत वाले कमरे को राजा का कक्ष कहा जाता है। यह ऊपर है। राजा के कक्ष के नीचे एक कमरा है जिसे रानी का कमरा कहा जाता है, जबकि इस कमरे में कोई रानी नहीं है और कोई भी निश्चित नहीं है कि इस कमरे को ऐसा क्यों कहा जाता है। दुर्भाग्य से इनमें से किसी भी कमरे के दीवार पर कोई चित्रलिपि नहीं है, वो सब खाली हैं। यदि आप उन्हें देखना चाहते हैं तो आपको अन्य कमरों में जाना चाहिए जो कि सजाए गए हैं। वो सब कलाकृतियों प्राचीन मिस्र की संस्कृति और दैनिक जीवन को दर्शाते हैं। दीवारों पर लिखे गए शब्द शोधकर्ताओं को उनकी भाषा और व्याकरण का अध्ययन करने में मदद करती हैं। दुख की बात है कि जो खजाने कभी पिरामिड में थे वो लंबे समय से चोरी होते आए हैं। उस कमरे से पिरामिड के अंदर कई सुरंग हैं, कई कक्ष और गुप्त रास्ते हैं।
वैज्ञानिक कुछ दशकों से वहाँ कैमरे के साथ छोटे रोबोट भेज रहे हैं और रोबोट ने दीवारों पर चित्रलिपि के साथ थोड़ा ऊपर, लेकिन अधिकांश पिरामिड अभी भी अज्ञात हैं और पिरामिड की कोई तथाकथित निर्माण योजना नहीं है। मिस्रवासियों ने एक ऐसा रहस्य बनाया है जिसे 4500 वर्षों में आज तक कोई भी तोड़ नहीं सका है। वैज्ञानिक ने हाल ही में पिरामिड का एक्सरे करना शुरू कर दिया है ताकि इसकी संकरी रहस्यमयी सुरंगों में से प्रवेश किए बिना यह पता चल सके कि इसके अंदर क्या है। अब ये जान लेते हैं कि गीजा के पिरामिड की ऊंचाई कितनी है। गीजा पिरामिड की ऊंचाई 450 फीट है और यह ऐतिहासिक पिरामिड सन 1311 तक दुनिया की सबसे ऊंची इमारत रहा, लेकिन सन 1311 के दौरान इंग्लैंड में 524 फीट ऊंचा एक आकर्षित चर्च बन गया, जिसने गीजा पिरामिड का रिकॉर्ड तोड़ दिया। अब अगर बात करें गीजा पिरामिड के वेट की, तो दोस्तों विशेष प्रकार के चूना पत्थरों से बने इस ग्रेट पिरामिड का वजन लगभग 5.5 अरब किलो है। अगर बात करें मिस्र के गीजा पिरामिड की, तो Piramid Of Giza का निर्माण 2560 वर्ष ईसा पूर्व माना जाता है। यह पिरामिड महान शासक खुफू के चौथे वंश के द्वारा बनाया गया था। अब अगर बात करें गीजा पिरामिड किस देश में स्थित है, दोस्तों ये तो आप सब जान ही चुके हैं, गीजा पिरामिड मिस्र देश में स्थित है। अगर बात करें मिस्र के गीजा पिरामिड को बनने में कितना समय लगा था, तो दोस्तों गीजा का महान पिरामिड जो है उसको बनने में 23 वर्षों का समय लगा था। इस महान पिरामिड को बनाने में एक लाख मजदूरों ने काम किया था। अगर इस बारे में बात कर लें कि गीजा का पिरामिड बनवाया किसने था, तो गीजा के महान पिरामिड का निर्माण महान वास्तुकार हेमिन द्वारा किया गया था। हेमिन का मकबरा भी गीजा के फेमस पिरामिड के पास में ही स्थित है। अगर बात करें दोस्तों गीजा पिरामिड परिसर के आसपास में घूमने लायक प्रमुख पर्यटन और आकर्षण स्थल के बारे में, तो आपको बता दें कि मिस्र के पिरामिड ऐतिहासिक टूरिस्ट प्लेस हैं, जहां दूर-दूर से सैलानियां खींचे चले आते हैं। लेकिन मिस्र के शहर काहिरा में गीजा की महान पिरामिड के अलावा भी बहुत सारे टूरिस्ट पर्यटन स्थल मौजूद हैं, जहां आप घूमने जा सकते हैं और अपनी यात्रा को यादगार बना सकते हैं। मिस्र के प्रमुख दर्शनीय स्थलों में से एक सोलर बोट म्यूजियम है, जो कि मिस्र के फेमस गीजा पिरामिड के पास स्थित है।
और वर्ष उन्नीस सौ चौवन में जब गीजा के पिरामिड के आसपास खुदाई की गई थी, तब यह बोट टूट गई थी। फिर इसका दोबारा से निर्माण करके इसे एक म्यूज़ियम में स्थापित किया गया, जो कि पर्यटन स्थल बन के सामने आया। देवदार की लकड़ी से बनी इस नाव को देखना अपने आप में एक अनोखा अनुभव है। मिस्र के प्रमुख पिरामिड में एक शानदार पिरामिड खाफरे पिरामिड है, जो कि चीफ्रेन का पिरामिड के नाम से भी जाना जाता है। ग्रेट गीजा पिरामिड से लगभग 160 मीटर की दूरी पर स्थित यह पिरामिड 135 मीटर ऊंचा है। इस पिरामिड का निर्माण खुफू के बेटे खाफरे द्वारा किया गया था। चूना पत्थर से बनाया गया यह बहुत ही शानदार पिरामिड है, जो पर्यटकों के लिए उनके आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। गीजा के प्रमुख तीन पिरामिडों में से सबसे छोटा पिरामिड मेनकौर का पिरामिड है, जिसे माइसेरिनस का पिरामिड भी कहते हैं। और यह पिरामिड भी पर्यटकों को अपनी ओर सहजता से ही आकर्षित करता है। यह पर्यटकों के लिए बहुत ही शानदार पिरामिड है। मिस्र की राजधानी काहिरा में बहुत सारे पर्यटक स्थान हैं और यह खूबसूरत शहर मस्जिदों तथा चर्च से भरा हुआ है। और अल अजहर मस्जिद और सुल्तान हसन मस्जिद काहिरा की सबसे प्रसिद्ध मस्जिदों में से एक है। इस्लामिक साम्राज्य की सबसे ऐतिहासिक जगह में से यह सबसे अच्छी जगह है। कारीगरों के शानदार शहर में पर्यटकों को इस इत्र से बनी हुई चीज़ें, विभिन्न प्रकार के शानदार वस्त्र और सुंदर वास्तुकला के दर्शन करने का मौका देती हैं।
दोस्तों, आप सबको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा और वीडियो को लाइक, शेयर तथा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।